Assalamualaikum जी, in this lesson we are going to learn के अपनी फाइल को as a package कैसे सेव किया जा सकता है और इसके क्या benefits है So, let's have a look on it तो जी, फाइल को as a package सेव करने के लिए हम लोग अपनी second फाइल पर जाएंगे जिसमें हमने font को outline नहीं किया था और इसमें हम जो हमारा third artboard है let's delete the content ठीक है और let's remove these scares तो हमारे पास यहां पे कुछ fonts है और हमारे पास एक image है So, इसका हम package create करते है package create करने के लिए you just have to go into the file और यहां से आपको package पे click करना पड़ेगा इससे पहले illustrator हमें एक message शो कर रहे है कि document must be saved before continue So, हाँ इसको हम save कर लेते हैं इसने file को save कर दिया और हमारे सामने एक window open कर दी अब यहां पे वो हमसे पूछता है कि आपने इसकी location क्या रखनी है तो आप location कोई भी रख सकते हैं तो इसकी location में इस वकट desktop रख लेता हूँ और यहां पे quotation design folder की जगा हम इसको package कर लेते हैं और यहां पर जो और नीची options हैं इसमें से बड़ा ज़रूरी है कि आपने copy fonts इसको आपने check करना है अगर यह आपका unchecked है और इसके इलावा यह जो आपका relink linked files to document इसको आप check करें और collect links in separate folder इसको आपने check करना है so make sure कि आपके यह तीनो options check हो और उसके बाद हम package पे click करते हैं so click ok यह इसने हमारा package create कर दिया अब हम desktop पे जागे देखते हैं कि इसने हमें क्या save करके दिया so यह quotation design package तो यहाँ भी अगर आप देखें so इसने एक .ai file save करके दिया आपको और साथ में दो folders बना के दिये अगर हम fonts वाले folder में जाते हैं तो जो हमने fonts यूज किये थे अपने design के अंदर that was rubic medium quotation के लिए और southern area author name के लिए तो उसने दोनो fonts की .tdf file हमारे system में से उठाके एक fonts के folder में place कर दिये so अब क्या होगा जब कोई इस file को use करने लगेगा तो वो पहले इन fonts को install करेगा अपने system के अंदर और उसके बाद जो जब इस file को open करेगा तो उसके पास missing fonts का error नहीं आएगा so बिलकुल ऐसे ही हमने एक image use की थी अपने design के अंदर तो उसने क्या किया कि उस image को हमारे desktop से उठाया और links के folder में place कर दिया so जब ये file open की जाएगी किसी और system के अंदर तो उस team member के पास उस client के पास missing image का option भी नहीं आएगा तो second image के साथ हम एक और काम ये कर सकते है कि image को हम embed कर सकते है इस document के अंदर हम इसका जो link है उसको खतम कर दे इसको हम embed कर देते है so इसको embed करने के दो तरीके है let's select the image layers में जाके हम image को select करते है ठीक है और अगर आप उपर अपने top इस बार को देखें this is known as dock तो यहाँ पर आपको एक option नज़र आएगा embed का ठीक है तो आप इस embed पर क्लिक करके इस image को इसी document का part बना सकते है इसके लावा हमारे पास second option ये है कि आप जितनी भी image यूज करते हैं तो उसको हम यहाँ से जाके access कर सकते हैं विंडोस में गया और यहाँ पर हम links का properties panel open कर लेते हैं तो जितने भी links हमने use किये हैं images वगरा तो उसने यहाँ पर display कर दी और मैं इस image पर click कर रहा हूँ और इस menu में जाके हम यहाँ से embed image कर सकते हैं तो मैं इस पर click कर रहा हूँ और इसने इस image को हमारे इस document का part बना दिया इसे होगा यह हमारा जो source file है उसका size increase कर जाएगा लिकिन अगर हम for example packages नहीं भी create करते और सिरफ अपने fonts को outline कर लेते हैं बड़ी असानी से open की जा सकती है उसमें missing image का option नहीं आएगा अगर हमने image को embed किया हुए अपने document के अंदर लेकिन अगर आपने image को embed नहीं किया हुआ तो फिर उसके लिए जरूरी है कि आप image जातो अपनी source file के साथ अलग से अपने client को hand over करें या उसका भेथर तरीक यह है कि आप packages create कर लें तो आपने जहां-जहां से images use की वी है वो आपके system से वहां-वहां से images उठाएगा और links वाले folder में place कर देगा So this is how you can create the packages See you in the next lesson Thank you so much